तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो युगांडा मेंस कबड्डी लीग है, इसका भाई जो आज के दिन का तीसरा मैच और टूर्नामेंट का तीसवा मैच जो कि खेला जाएगा शार्क्स वर्सेस ट्विलाइट के बीच में। तो इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो भाई वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा और वीडियो का कोई भी पार्ट आपको स्किप नहीं करना है, अदरवाइज भाई इसमें आपका ही लॉस हो सकता है। लेकिन अगर आप वीडियो को एंड तक देखते हो तो इजीली आप इस मैच में काफ़ी ज़्यादा शानदार विनिंग करने वाले हो। तो वीडियो को एंड तक देखने की ट्राई कीजिएगा और वीडियो अगर आप एंड तक देखोगे ना तो ये मेरी गारंटी कि आप इस मैच में बहुत ही ज़्यादा शानदार विनिंग कर सकते हो, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिएगा मेरे भाई, क्योंकि यहाँ से है ना आपके लिए एक एक पार्ट, छोटे से छोटा पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। वहाँ पर बात करें भाई दोनों ही टीम्स की, तो यहाँ पर अगर इन दोनों टीम्स को एक दूसरे से कंपेयर करोगे तो ट्यूबलाइट की टीम के थोड़े से हाई चांसेस दिखेंगे आपको विनिंग के, अगर कंपेयर करोगे शार्क्स की टीम से। शार्क्स ने शुरुआत काफ़ी अच्छी की थी, लेकिन लास्ट के दो मैचेस में बहुत ज़्यादा बड़े मार्जिन से हार लेके आए। एक में तो भाई शायद बाईस इक्यानवे से या बत्तीस इक्यानवे पॉइंट से इन्होंने लॉस लिए, तो आप समझ सकते हो क्या ही खतरनाक लॉस रही है इनकी। अब अगर बात करें भाई इस मैच में क्या कुछ स्टार्टिंग सेवन रहेगी, क्या कुछ आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेंगी, तो वो सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। बस आपको वीडियो को एंड तक देख लेना और वीडियो का कोई भी पार्ट यहाँ से स्किप नहीं करना है। अब अगर यहाँ पर भाई बात करें सबसे पहले शार्क्स की प्लेइंग इलेवन की, सॉरी स्टार्टिंग सेवन की, तो स्टार्टिंग सेवन की बात यहाँ पर करेंगे शार्क्स की। ओ, तो यहाँ से भाई फ्रेड किबू का आपको दिखेंगे, ठीक है, जो कि भाई बीच के एक दो मैचेस में थोड़ा सा एवरेज परफॉर्मेंस कर रहे थे। यहाँ पर आप देखिए एक दो मैच इन्हें खेले भी नहीं, यहाँ पर सब्सटीट्यूट होकर आए थे। यहाँ पर अगर बात करें तो खेले नहीं, यहाँ पर भी सब्सटीट्यूट सब्सटीट्यूट होकर आए थे, कुछ खास नहीं कर पाए। लास्ट मैच में भाई फिर भी इन्होंने थोड़ा सा वापसी के संकेत दिए हैं, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। अब वहीं अगर बात करें एम बिंतोका की, तो ये भी आपके लिए ठीक ठाक प्लेयर रहेंगे। स्टार्टिंग के दो मैच में इनकी परफॉर्मेंस आई थी। अब देखिए भाई शार्क्स के प्लेयर्स ने स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस की थी, यही मैं बोल रहा हूँ, लेकिन अभी ये उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है। वहीं अगर बात करें नीचे अगर आप चलोगे तो यहाँ पर कोई आपको इतना इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं दिखेगा। आज आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, तो यहाँ पर भाई एक वाल भाई लास्ट के तीन मैचेस से खेले नहीं है और चौथे मैच में फ्लॉप रहे थे, और उससे पहले भाई इन्होंने यहाँ पर अच्छी परफॉर्मेंस दी थी और इनकी अच्छी परफॉर्मेंस के दम पर ही इनकी टीम ने अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। तो अगर एक वाल भाई खेलता है तो ही इंपॉर्टेंट रहेगा, अगर भाई फिट नहीं होता और नहीं खेलता है तो यहाँ से आप मान सकते हो कि शार्क्स की टीम आज फिर से हारने वाली है। अब अगर यहाँ पर भाई बात करें इनके अलावा एम वेनकेंडा की, तो एम वेनकेंडा ने लास्ट मैच में गजब किया है भाई।
रेडिंग में बंदे ने अकेले ने पूरा काम संभाला है। आप देख सकते हो भाई यहाँ पर पूरे उनतीस पॉइंट रेडिंग में लिया और एक पॉइंट भाई टैकल में भी इन्होंने लिया है। और इसके अलावा अगर बात करें तो आपके लिए एक बहुत शानदार वीसी के ऑप्शन या कैप्टनसी के ऑप्शन रहेंगे, इंपॉर्टेंट प्लेयर भी रहेंगे, जरूर से ट्राई कीजिएगा। आ जाते हैं भाई यहाँ पर ऑलराउंड सॉरी रेडिंग सेक्शन में, यहाँ पर एम अकी शांति को आप ट्राई कर सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप हंड्रेड परसेंट इसे ट्राई ही करो, क्योंकि स्टार्टिंग सेवन में हो सकता है खेले ना खेले। तो जो भी मेरी फाइनल टीम रहेगी ना वो आपको मिलेगी भाई टेलीग्राम चैनल पर आफ्टर टॉस और आफ्टर लाइनअप्स, ठीक है। टॉस तो भाई इनका लास्ट सेकंड्स में होता है, बट आफ्टर लाइनअप्स ही मैं आपको टीम प्रोवाइड करवा दूंगा। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है मेरे भाई आपके लिए। लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। तो अभी के अभी जाइए भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, और बिना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किए हुए विनिंग करना ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। अब यहाँ से अगर बात करें भाई कि आपको लिंक ज्वाइन कैसे करना है, तो भाई देखिए सबसे पहले तो डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से ट्राई कीजिए। अगर बाई चांस डिस्क्रिप्शन वाला लिंक वर्क ना करे तो इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाइए, वहां पर फर्स्ट कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो अब चलिए भाई यहाँ पर बात करते हैं सामने वाली टीम यानी कि भाई ट्विलाइट टीम की। तो यहाँ पर अगर बात करें तो आई किरागा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे हिसाब से एक सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में से एक रहेगा। रेडिंग सेक्शन में बहुत ही कमाल कर रहा है, ठीक है, आई किरागा। लास्ट के कुछ मैचेज में और क्या स्टार्टिंग से ही इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया है। एकमात्र ऐसे प्लेयर है जो यहाँ पर भाई लगातार चले हैं। वहीं अगर बात करें और तो कोई यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर मेरे को दिख नहीं रहा। आ जाते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। यहाँ पर अगर बात करें तो जे बबोसा को आप अपनी टीम में रख सकते हो, जो कि अगेन एक शानदार प्लेयर है। एक मैच इन्होंने मिस किया था, इसके अलावा हर मैच में हंड्रेड प्लस पॉइंट निकाल रहा है भाई बंदा। यहाँ पर आप देखिए पांच टैकल इस मैच में किए, इससे नीचे वाले में देखोगे यहाँ पर चार टैकल चार टैकल किए, इससे नीचे वाले में देखोगे तो यहाँ पर भाई आप देखिए तीन टैकल किए। लगातार डिफेंस में भाई कमान संभाले हुए बंदा। पांच टैकल फिर से देख लो यहाँ पे, इससे नीचे आप आओगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो तीन टैकल किए, तो मस्ट have pick रहेगा। इवन सी वी सी भी आप इसे बना सकते हो। यहाँ से अगर बात करें भाई एस मुटेबी की, तो दो टैकल भाई इन्होंने इस मैच में किए, इससे नीचे वाले मैच में देखोगे तो यहाँ पर तीन टैकल किए। वहीं अगर बात करोगे भाई पहले मैच में तो यहाँ पर भी इन्होंने तीन टैकल किए थे, तो आपके लिए एक शानदार प्लेयर रहेंगे, तो आप इन्हें भी अपनी टीम में रख सकते हो। आ जाते हैं भाई यहाँ पर जो डिफेंस सेक्शन है, तो यहाँ से डिफेंस में इनका कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं दिख रहा। यहाँ पर अगर बात करें इवान बुकेन्या की, तो स्टार्टिंग के कुछ मैचेस में परफॉर्मेंस आई थी, उसके बाद बिल्कुल परफॉर्मेंस डाउन है, और इसके अलावा भी किसी ने कुछ खास यहाँ पर अभी तक नहीं किया है। अब अगर बात करें भाई टीम की, तो टीम मैं आपको अभी बना के दिखा देता हूँ, लेकिन अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया ना मेरे भाई, तो वीडियो को लाइक करने में एक सेकंड से भी कम का समय लगेगा। एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अब यहाँ पर अगर बात करें तो भाई आप यहाँ से फ्रेड किबुगा को ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा भाई यहाँ से अगर बात करें तो एम बिंतोका को आप अपनी टीम में रख सकते हो। अब एक बड़ा रिस्क आपको लेना है, ठीक है, अगर यहाँ पर जे बबोसा के साथ आप एस मुटेबी को टीम में शामिल कर पाओ, ठीक है। अगर यहाँ से एक ही वाल बाई खेलता है फिर तो ट्राई करने की सोचनी नहीं है, एक ही वाल बाई के अगेंस्ट में यही हमारी टीम में रहेगा। और एस मुटेबी को आपको रखना है एम वन केंडा की जगह, अगर यहाँ पर एक ही वाल बाई नहीं खेलता है तो। अब देखिए ये काफ़ी सारी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं और यही चीज़ें जो मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि यार इन चीज़ों की वजह से आपको क्या करना होता है कि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होता है, जहाँ पर मैं फाइनल टीम बनाता हूँ आफ्टर लाइनअप्स। तो यहाँ से देखिए एस मुटेबी को मैं भी, अब देखिए इन तीन प्लेयर में से कोई एक प्लेयर हमारी टीम में रहेगा, अब कौन रहेगा वो लाइनअप्स के बाद पता लगेगा, ठीक है। तो यहाँ से भाई अभी के लिए मैं अपनी टीम में लेके जा रहा हूँ एस मुटेबी को, यहाँ से आई बुकेंदा को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, एफ किबुगा को अपनी टीम में रख रहा हूँ। आ जाते हैं यहाँ से तो आई किरागा हमारी टीम में रहेगा, एम अकी शांति को अपनी टीम में रखेंगे। इसके अलावा भाई यहाँ से अगर आप चाहो तो आप यहाँ से भाई इनोक कबूए को अपनी टीम में रख सकते हो, या फिर भाई कोई और तो इंपॉर्टेंट प्लेयर दिख नहीं रहा मेरे को यहाँ से, आप एक ओबोए को ही अपनी टीम में रख सकते हो, ठीक है। तो ये काम आप कर सकते हो। अब क्रेडिट भी मैनेज करने हैं तो भाई यहाँ से सारी चीज़ें एक साथ करनी पड़ रही है, तो अभी के लिए मैं एक ओबोए को ही अपनी टीम में रख रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ से अगर बात करें भाई सी वी सी की, तो कैप्टनसी आई किरागा के साथ जाएगी। वी सी की बात करें तो जे बबोसा को बना रहा हूँ, बाकी एस मुटेबी भी ग्रैंड लीग में जरूर सीवीसी के दावेदार है, स्मॉल लीग में चाहे आप बनाओ चाहे ना बनाओ। टीम के अगर प्रीव्यू की बात करें तो अभी के लिए कुछ इस प्रकार की टीम आपको दिखेगी। अगर इस टीम में कुछ भी चेंजमेंट होता है तो उसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मेरे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगी, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। बिना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किए हुए विनिंग करना ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।